Hello students, welcome to Jeevan classes. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे polytechnic डिप्लोमा के फर्स्ट ईयर अनुप्रयुक्त भौतिक सेकंड की applied physics second. Applied physics second के फोर्थ यूनिट को हमने थ्योरी में कंप्लीट कर लिया था। आज फोर्थ यूनिट के न्यूमेरिकल हम देखने वाले हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी, विद्युत धारा यूनिट के हम न्यूमेरिकल आज कंप्लीट देखने वाले हैं। इस वीडियो में कंप्लीट न्यूमेरिकल का सॉल्यूशन आपको दिया जाएगा। तो यहाँ पर हम बात करते हैं यूनिट नंबर फोर्थ के कंप्लीट कोर्स। कंप्लीट कोर्स आपको यहाँ पर दिया जाएगा न्यू सिलेबस 2022 के अनुसार। और सभी स्टूडेंट्स जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। हमारा यह पूर्ण विश्वास है कि इस वीडियो के माध्यम से आप अप्लाइड फिजिक्स सेकंड में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। प्लीज़ सपोर्ट जीवन क्लासेस। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यह वीडियो। सबसे पहले हम जान लेते हैं उन सभी टॉपिक्स के मेन फॉर्मूले को जो आगे आपके न्यूमेरिकल्स में यूज़ होने वाले हैं। तो देखिए, पहला है, हम देखते हैं कि सबसे पहले दिया हुआ है धारा। धारा किसे कहते हैं? आवेश प्रवाह की दर को हम क्या कहते हैं? धारा कहते हैं। और इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है? I equal to Q upon T equal to N E upon T. ये फॉर्मूला हम यूज़ करने वाले हैं। ओम का नियम क्या होता है? यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था व ताप अपरिवर्तित रहे तो चालक के सिरों पर लगाए गए विभवांतर तथा चालक में बहने वाली धारा का अनुपात स्थिर रहता है। तो हम लिखते हैं V equal V upon I equal to R. R क्या है? चालक का विद्युत प्रतिरोध है। ठीक है। इसी प्रकार यदि चालक की लंबाई L और काट का क्षेत्रफल A तथा पदार्थ जो चालक का पदार्थ है उसका विशिष्ट प्रतिरोध रो हो तो चालक का प्रतिरोध कितना हो जाएगा? R equal to rho L upon A लिखते हैं। ठीक है। किसी परिपथ में अगर धारा का मान पूछा हो, जैसे हमारे पास ये परिपथ दिया हुआ है, इसमें ये रेजिस्टेंस है, ये इंटरनल रेजिस्टेंस लगा हुआ है और ये इसमें बैटरी लगी हुई है, इसमें धारा आई प्रवाहित हो रही है। तो किसी परिपथ में धारा हमने निकालनी हो तो क्या होगा? E upon R plus R, यानी कि कुल विद्युत वाहक बल अपॉन कुल प्रतिरोध। सेल का टर्मिनल विभवांतर भी याद रखिएगा, V equal to E minus I R होता है। E माइनस आई आर होता है सेल का टर्मिनल विभवांतर। सेल का आंतरिक प्रतिरोध अगर हम निकालेंगे तो R equal to E upon V minus R, E upon V minus one और इंटू में कैपिटल आर हो जाएगा। ठीक है, ये होता है सेल का आंतरिक प्रतिरोध और सेल का टर्मिनल विभवांतर होता है V equal to E minus I R. इसी तरीके से धारा का उसमें प्रभाव, धारा का उसमें प्रभाव अगर हम निकालेंगे तो H equal to I square R T होता है और इसी को लिखते हैं V square upon R into T और इसी को हम लिख देते हैं वी आई टी. तीनों फॉर्मूले को आपको याद रखना है। विद्युत शक्ति के फॉर्मूले होता है P equal to I square R equal to में वी स्क्वायर अपॉन आर भी होता है और वी आई भी होता है। ठीक है, इस तरीके से आपको याद रखने हैं।
ताप बढ़ने पर किसी चालक का प्रतिरोध जो है वो बढ़ जाता है और R two equal to R one one plus alpha T two minus T one, जहाँ पर अल्फ़ा क्या है, प्रतिरोध ताप गुणांक है। श्रेणीक्रम संयोजन में तुल्य प्रतिरोध किसी भी सर्किट का क्या होता है, जो प्रतिरोध लगे होते हैं, अगर वे श्रेणी क्रम में लगे हुए हैं तो तुल्य प्रतिरोध होगा R equal to R one plus R two plus R three dot dot dot, ठीक है। समांतर क्रम संयोजन में one upon R equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three dot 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 यहाँ पर होता है, ठीक है। इनको फॉर्मूला को सभी को याद रखिएगा। किरचॉफ का पहला नियम क्या कहता है? इस नियम के अनुसार विद्युत परिपथ के किसी संधि यानी कि जंक्शन पर मिलने वाली सभी धाराओं का बीजगणितीय योग शून्य होगा और इसे संधि का नियम भी कहते हैं और यह नियम आवेश संरक्षण के नियम पर आधारित होता है और E I equal to zero होता है, ठीक है। यानी कि सभी का बीजगणितीय योग कितना होता है, जीरो होगा। किरचॉफ का दूसरा नियम कहता है कि इस नियम के अनुसार विद्युत परिपथ के किसी बंद पास में विद्युत वाहक बलों का बीजगणितीय योग प्रतिरोध तथा उसमें बहने वाली धारा के गुणनफल के बीजगणितीय योग के बराबर होता है और इसे पाश का नियम भी कहते हैं, यानी कि लूप रूल कहते हैं। और यह ऊर्जा संरक्षण पर आधारित होता है, जिसमें हम लिखते हैं summation I R equal to summation E, ठीक है। व्हीटस्टोन ब्रिज के संतुलन का जो प्रतिबंध है वो है P upon Q equal to R upon S और यहाँ पर मीटर ब्रिज का संतुलन यदि वन, यदि एल सेंटीमीटर पर प्राप्त हो तो one upon ten minus L और इक्वल टू में आर अपॉन एस होता है। अब यहाँ पर पोस्ट ऑफिस बॉक्स का फॉर्मूला होता है rho equal to S pi D square upon four upon L. विभवमापी व मीटर ब्रिज के तार का पदार्थ मैंगनीन व कॉन्स्टेंटन होता है और इन पदार्थ का रो उच्च तथा जो सिग्मा है वो कम होता है, ठीक है। अब हम चलते हैं न्यूमेरिकल पर। देखिए सबसे पहला आपके सामने है किलोवाट घंटा। देखिए किलोवाट घंटा से आप क्या समझते हैं, तो किलोवाट घंटा विद्युत ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई है, इसको ध्यान रखिएगा। किलोवाट घंटा विद्युत ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई है और जिसे सामान्यतः यूनिट कहा जाता है। घरों में यूज होती है किलोवाट घंटा यानी कि यूनिट। हमारे घरों का बिजली का जो बिल है वो इसी आधार पर दिया जाता है और यदि एक किलोवाट शक्ति का कोई विद्युत उपकरण एक घंटा चला चलता है तो उसके द्वारा खर्च की गई जो विद्युत ऊर्जा है वो एक किलोवाट घंटा कहलाएगी। अब हम देखते हैं एक किलोवाट घंटा इक्वल टू होता है one into ten to power three joule per second और इसको तीन छत्तीस सौ सेकंड से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि हम बदलेंगे इसको जूल में, तो वन अपॉन वन किलोवाट घंटा equal to three point six into ten to power six joule होता है। इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो वन किलोवाट जो किलोवाट घंटा होता है उससे हमारा यही तात्पर्य है कि जो हम घरों में बिजली यूज करते हैं उसका जो बिल आता है वो यूनिट के आधार पर ही आता है, यानी कि वन किलो जो किलोवाट घंटा है उसी में आता है, ठीक है। और वन किलोवाट घंटा इक्वल टू होता है three point six into ten to power six joule. Clear है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ। नेक्स्ट न्यूमेरिकल आपसे कहेगा कि यदि टू ए की धारा, यदि टू एम्पियर की धारा 10 सेकंड तक प्रवाहित की जाए तो प्रवाहित आवेश की गणना कीजिए। यह भी बताइए कि 10 सेकंड में कुल कितने इलेक्ट्रॉन का प्रवाह हुआ। तो देखिएगा I इक्वल टू दिया हुआ है टू एम्पियर, सबसे पहले जो दिया हुआ है वो लिख लीजिएगा, और टी इक्वल टू दिया दस सेकंड, यानी कि आई धारा जो है वो दो एम्पियर है और समय जो है वो दस सेकंड है। तो हम जानते हैं कि Q equal to I T होता है, अभी हमने आपको बताया। और यहाँ पर आई की वैल्यू है टू और टी की वैल्यू है यहाँ पर टेन, तो टू इंटू टेन कितना होगा ट्वेंटी, और कूलाम होता है आवेश का मात्रक, ठीक है। तो यहाँ पर Q तो हमें पता चल गया, अब हमें निकालना है कि कितने इलेक्ट्रॉन प्रवाह हुए, इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालनी है। तो यहाँ पर हम देखेंगे T equal to ten second है और N इक्वल टू हमें निकालना है, तो Q equal to N E से हम निकालेंगे तो E equal to Q upon N, और Q की वैल्यू हमारे पास आई है ट्वेंटी और E की वैल्यू हमारे पास होती है one point six into ten power minus के नाइनटीन, जो एक कॉन्स्टेंट वैल्यू है, ठीक है। तो एन इक्वल टू जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो one point two five into ten to power twenty electron की संख्या यहाँ पर आ जाएगी। नेक्स्ट न्यूमेरिकल आपके सामने है कि दिए गए चित्र में आपको एक चित्र दिया हुआ है, उसको आपको देखना है। उसमें आर वन आर टू आठ ओम है और R three R four R five जो है वो चार ओम है। आर सिक्स जो है वन पॉइंट फाइव ओम दिया हुआ है। सेल का विद्युत वाहक बल 12 वोल्ट तथा आंतरिक प्रतिरोध जो है वो 0.5 ओम है। हमें ज्ञात क्या करना है, परिपथ का तुल्य प्रतिरोध बताना है और परिपथ में धारा बतानी है कितनी बह रही है और सेल की प्लेटों के मध्य टर्मिनल विभवांतर बताना है। सेल की प्लेटों के मध्य टर्मिनल विभवांतर होता है V equal to E minus I R, याद रखिएगा, ठीक है। अब चलते हैं इसमें, देखिएगा हमें क्या इसमें दिखाई दे रहा है कि आर वन, आर टू और आर थ्री ये तीनों जो हैं ये जो समांतर क्रम में हैं और आर फोर और आर फाइव ये एक दूसरे के समांतर क्रम में है। तो चलिएगा देखते हैं, परिपथ का तुल्य प्रतिरोध जो है R one, R two, R three समांतर क्रम में। समांतर क्रम का जो फॉर्मूला होता है वो होता है वन अपॉन आर, यानी कि जो तुल्य प्रतिरोध है उसको निकालेंगे वन अपॉन आर डैश हम कर देंगे तो one upon R one plus one upon R two plus one upon R three करेंगे तो one upon eight plus one upon eight plus one upon four, इसको हम सॉल्व करेंगे तो फोर अपॉन एट आएगा, यानी कि हम इसको डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा आर डैश और इक्वल टू में वन अपॉन टू, तो वन अपॉन टू यानी कि आर डैश इक्वल टू कितना आ जाएगा हमारे पास टू ओम। इसी तरीके से आर फोर और आर फाइव आप देख लीजिएगा समांतर क्रम में है तो one upon R double dash हमने मान लिया, पहचान के लिए हमने डैश लगाए हैं, one upon R four plus one upon R five equal to one upon four plus one upon four हो जाएगा टू अपॉन फोर। तो यहाँ पर आर डबल डैश की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास टू ओम। तो यहाँ पर हमारे पास आर डैश और आर डबल डैश दोनों ही हमारे पास क्या हो जाएंगे, श्रेणी क्रम में हो जाएंगे, ये श्रेणी क्रम में हो जाएंगे दोनों, और साथ में ये आर सिक्स भी इसका श्रेणी क्रम में हो जाएगा। तो अब हम करते हैं आर डैश और R double dash R six आपस में कितने हैं, श्रेणी क्रम में है। तो श्रेणी क्रम का फॉर्मूला होता है हमारे पास, तीनों का रख के हम क्या करते हैं जोड़ देते हैं, तो यानी कि R dash plus R double dash plus R six equal to two plus two plus one point five कितना हो जाएगा फाइव पॉइंट फाइव ओम। तो आर यानी कि जो तुल्य प्रतिरोध है कितना आ गया फाइव पॉइंट फाइव ओम। तो यहाँ पर आपका एक आंसर मिल जाता है। सेकंड में आपसे पूछा गया कि परिपथ में धारा ज्ञात कीजिए। परिपथ में धारा का फॉर्मूला होता है हमारे पास I equal to E upon R plus R, यानी कि विद्युत वाहक बल अपॉन कुल प्रतिरोध। तो देखिएगा हमारे पास जो कुल प्रतिरोध आया है वो कितना है, तुल्य प्रतिरोध 5.5 और यहाँ पर आंतरिक प्रतिरोध दिया हुआ है 0.5। तो हम इनकी वैल्यू रखेंगे तो बारह बटे छः आएगा, तो I इक्वल टू कितना आएगा, दो एम्पियर। तो परिपथ में धारा दो एम्पियर बह रही है, ठीक है। तीसरा आपसे पूछा गया है कि सेल की प्लेटों के मध्य टर्मिनल विभवांतर कितना होगा। तो सेल की प्लेटों के मध्य टर्मिनल विभवांतर होगा V equal to E minus I R, हमने आपको फॉर्मूला बताया था। जब इसमें हम वैल्यू रखेंगे तो हमारे पास आएगा V equal to ग्यारह वोल्ट। तो 11 वोल्ट का सेल की प्लेटों के मध्य टर्मिनल विभवांतर होगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे मालूम करेगा कि एक विद्युत हीटर पर 550 वाट और 200 वोल्ट अंकित है, इसका प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। इसको 10 घंटे प्रयोग करने पर एक रुपए प्रति लीटर, एक रुपए प्रति किलोवाट घंटे की दर से कितना खर्च आएगा। एक बार फिर से सुनिए, एक विद्युत हीटर है, 550 वाट और 200 वोल्ट उस पर अंकित है, छपा हुआ है, इसका प्रतिरोध हमें ज्ञात करना है और इसको जो है 10 घंटे प्रयोग करने पर एक रुपए प्रति किलोवाट घंटे की दर से कितना खर्च आएगा, तो यहाँ पर हमें निकालना है। तो देखिएगा सबसे पहले हम वही लिखते हैं जो हमको दिया हुआ है। तो हमको क्या दिया हुआ है, पावर दी हुई है 550 वाट और जो हमारे पास वोल्ट है वो कितने हैं, 220 वोल्ट, और टाइम कितना है, 10 घंटे। तो हम जानते हैं कि P इक्वल टू यानी कि पावर होती है वी स्क्वायर अपॉन आर, यानी कि हमें जब भी हमें जो फॉर्मूले हमें दिए हुए हैं वो क्या है कि हमें इस पर निकालना है कि कितना खर्च आएगा। तो सबसे पहले हम देखेंगे पावर हमें दी हुई है और V यानी कि वोल्ट हमें दिया हुआ है, तो हमारे पास फॉर्मूला है P equal to V square upon R, ठीक है। तो R हम यहाँ से निकालेंगे तो V square upon P हो जाएगा, हम वैल्यू रखेंगे 220 इंटू दो सौ बीस हो जाएगा और 550 88 ओम आ जाएगा और R इक्वल टू कितना है, 88 ओम। अब हमें दिया हुआ है कि जो ऊर्जा है वो कितनी आई, 550 वाट है, तो 550 वाट यानी कि जो हमारे पास ऊर्जा है वो हमारे पास कितनी हो जाएगी, देखिए 550, तो वॉट को हम जो है चेंज करेंगे किलो वाट में, तो हम क्या करेंगे 1000 अपॉन 1000 से उसके मल्टीप्लाई कर देंगे, तो 550 अपॉन 1000 किलो वाट, ठीक। अब P इक्वल टू कितना आ गया, 550 अपॉन 1000 किलो वाट है, तो P इक्वल टू क्या है, P है व्यय ऊर्जा, यानी कि एक घंटे में व्यय ऊर्जा कितनी है, 550 अपॉन 1000 किलो वाट। तो 10 घंटे में व्यय ऊर्जा कितनी हो जाएगी, इसको हम क्या करेंगे सिंपली 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे, P इक्वल टू 550 अपॉन हजार और इंटू में 10, तो हमारे पास आ जाएगा P equal to five point five kilo watt घंटा। तो कुल खर्च 10 घंटे में एक रुपए के हिसाब से एक रुपए प्रति किलोवाट घंटा, यानी कि कुल खर्च कितना आएगा, 5.5 किलोवाट घंटा इंटू एक एक रुपए प्रति किलोवाट घंटा इक्वल टू 5.5 रुपए। तो 5.5 यानी कि साढ़े पांच रुपए आपका खर्च आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, दिए गए परिपथ में 5 ओम प्रतिरोध से बहने वाली धारा का मान हमें ज्ञात करना है। हमें ये फिगर दिया हुआ है और इसमें 5 ओम यानी कि 5 ओम जो ये वाला हमारे पास प्रतिरोध है उससे बहने वाली धारा का मान हमें निकालना है। तो देखिए माना चार वोल्ट सेल से I one धारा बह रही है, हमने ये मान लिया, और छह सेल, जो छह वोल्ट का सेल है उससे आई टू धारा बह रही है, ठीक है। तो किरचॉफ का नियम हम यहाँ पर लगाएँगे। तो बंद पास सबसे पहले हम देखेंगे ए बी ई एफ और ए में, ठीक है। हमने माना कि धारा का डायरेक्शन ये है, ठीक। तो इसमें हमारे पास जो फॉर्मूला होता है किरचॉफ का, वो क्या होता है, टोटल जो वोल्ट होता है, टोटल विभव होता है और इक्वल टू में टोटल विद्युत वाहक बल, यानी कि आई आर जो है वो विभव होता है, V equal to I R होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे, सबसे पहले हम देख रहे हैं इसमें, ठीक है। तो धारा इस साइड हम ले रहे हैं पॉजिटिव, तो देखिएगा धारा इसी साइड में बह रही है, तो प्रतिरोध में I one plus I two धारा है और यहाँ पर है पाँच ओम, तो I one plus I two into कितना हो जाएगा पाँच, यानी कि आई इंटू आर, और प्लस में फिर से यहाँ से आई धारा आई और यहाँ पर इस प्रतिरोध में आई वन गई, ठीक है। तो आई वन इंटू वन हो जाएगा, यानी कि वन जो है वो प्रतिरोध है, और इक्वल टू में बैटरी कितनी है चार, यानी कि ई इक्वल टू कितना है चार वोल्ट, ठीक है। अब यहाँ पर हम जो है इसको सॉल्व करेंगे, इसके अंदर मल्टीप्लाई करेंगे five I one plus five I two और प्लस में I one equal to four, तो यहाँ पर six I one plus five I two equal to four equation number one हमारे पास आ गई। अब इसी तरीके से बंद पास में किसमें देखेंगे, B C D E B में, यानी कि बी सी डी ई और बी में, इसमें देखेंगे तो हमने धारा की डायरेक्शन मानी इस साइड में। तो देखिएगा यहाँ से सबसे पहले इस प्रतिरोध में देखेंगे तो इस प्रतिरोध में आई टू धारा जा रही है, तो आई टू इंटू फोर हो जाएगा, यहाँ पर ध्यान रखिएगा आई टू इंटू फोर होगा। और यहाँ पर जब हम देखेंगे I two plus I I one plus I two और ये फाइव है, तो यहाँ पर I one plus I two into में फाइव हो जाएगा, ठीक है। और एक प्रतिरोध और है यहाँ पर लगा हुआ टू, तो टू में जो टू ओम में जो धारा जा रही है वो जा रही है आई टू, तो आई टू इंटू टू हो जाएगा। देखिएगा यहाँ पर, और सभी जो है प्लस में होंगे क्योंकि जो डायरेक्शन है वो हमने इस साइड में प्लस ली है और सभी इस साइड में धारा की डायरेक्शन आ रही है, तो आई टू इंटू फोर हो जाएगा, I one plus I two into five हो जाएगा, आई टू इंटू टू और इक्वल टू में क्या जाएगा सिक्स वोल्ट की बैटरी है। इसको सॉल्व करेंगे तो five I one plus eleven I two equal to में सिक्स इक्वेशन नंबर टू हो जाएगा, ठीक है। इक्वेशन वन और टू से हम देखेंगे दो, दोनों को हम सॉल्व करेंगे, तो सॉल्व करने के लिए ऊपर की इक्वेशन में हमने क्या किया, फाइव से मल्टीप्लाई और यहाँ पर सिक्स से मल्टीप्लाई की। सॉल्व करने पर हमारे पास आया तीस आई वन प्लस पच्चीस आई टू इक्वल टू बीस और तीस आई वन प्लस छियासठ आई टू इक्वल टू छत्तीस। तो यहाँ पर माइनस देखिएगा यहाँ से ये कैंसिल आउट हो जाएगा और इसमें से हम इसको घटाएँगे तो माइनस के इकतालीस आई टू बचेगा और माइनस के सोलह, तो माइनस माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा और आई टू इक्वल टू हो जाएगा सोलह बटे इकतालीस ए। इसी तरीके से समीकरण एक में आई टू का मान रखेंगे तो हमारे पास आएगा जो सिक्स आई वन और प्लस में फाइव। अब देखिए सोलह अपॉन इकतालीस आई टू की वैल्यू रख देंगे तो यहाँ पर इक्वल टू फोर आ जाएगा, तो सिक्स आई वन और इंटू में कितने सोलह पंजे अस्सी और ये आ जाएगा इकतालीस इक्वल टू चार, तो सिक्स आई वन और फोर माइनस अस्सी अपॉन इकतालीस। तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व कर रहे हैं, देखिएगा six I one equal to एक सौ चौंसठ माइनस अस्सी अपॉन इकतालीस हो जाएगा तो चौरासी बटे इकतालीस आ जाएगा, ठीक है। तो I one की वैल्यू कितनी आ जाएगी चौदह बटे इकतालीस एम्पियर। इसी तरीके से फाइव ओम प्रतिरोध में बहने वाली धारा कितनी है, फाइव ओम प्रतिरोध में क्या है कि I one और आई टू धारा बह रही है, तो I one plus I two कर देंगे तो I one plus I two की वैल्यू हम रखेंगे चौदह अपॉन इकतालीस प्लस सोलह अपॉन इकतालीस। तो यहाँ पर जब I one plus I two की वैल्यू हम रख के सॉल्व करेंगे तो तीस बटे इकतालीस एम्पियर आएगा। यानी कि हमसे पूछा गया था पाँच ओम प्रतिरोध में बहने वाली धारा का मान बताइए। तो पाँच ओम प्रतिरोध में कितनी धारा बह रही है? तीस बटे इकतालीस एम्पियर की धारा बहेगी, ठीक है? यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है? नेक्स्ट हम चलते हैं। आपके सामने क्वेश्चन है कि दिए गए परिपथ में बिंदु ए तथा डी के मध्य विभवांतर ज्ञात कीजिए। हमें जो है परिपथ दिया हुआ है और इसके मध्य जो है हमें विभवांतर ज्ञात करना है। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि परिपथ दिया हुआ है बी और डी के मध्य विभवांतर हमें ज्ञात करना है, ठीक? तो यहाँ पर हमें एक परिपथ दिया हुआ है, यहाँ आप देख सकते हैं दो एम्पियर की दो वोल्ट की बैटरी लगी हुई है। यहाँ पर धारा आई इसमें जा रही है तो आई जो है वो I one और आई टू में दोनों में कन्वर्ट हो जाएगी। यहाँ से फिर I one जाएगी और यहाँ से फिर आई टू और यहाँ से फिर आई बन जाएगी, ठीक है? यानी कि कहने का मतलब ये है कि साफ साफ आपको दिखाई दे रहा है कि आई जो है वो दो भागों में बटी और फिर से जो है वो फिर से वही हो गई, यानी कि I equal to I one plus I two हम लिख सकते हैं, सीधी सी बात है, ठीक है? अब परिपथ में ए बी सी का तुल्य प्रतिरोध हम निकालते हैं। सबसे पहले ए बी सी, ए बी और सी का तुल्य प्रतिरोध, यानी कि दोनों का श्रेणी क्रम में है, श्रेणी क्रम में हम क्या करते हैं, श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं, ठीक है। तो क्या करते हैं, दस प्लस तीस कितना गया, चालीस। इसी प्रकार ए डी सी में तुल्य प्रतिरोध हम निकालेंगे तो ए डी सी में कितना जाएगा, आर टू इक्वल टू पंद्रह प्लस पच्चीस, यानी कि ये भी चालीस आ जाएगा, ठीक है। जब हम इनको जो है दोबारा सर्किट बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये दोनों एक हो जाएंगे, तो ये कितना हो गया, ये आर वन और ये कितना हो गया, ये are to. तो अब ये क्या है, ये दोनों ही किसमें समांतर क्रम में है, तो आर वन are to दोनों समांतर क्रम में हो गए, दोनों समांतर क्रम में है तो दोनों समांतर क्रम में रखने पर तुल्य प्रतिरोध क्या आएगा, one upon R equal to one upon R one plus one upon R two, या one upon forty plus one upon forty आ जाएगा। यहाँ पर one upon R equal to one plus one upon forty यानी कि वन अपॉन ट्वेंटी, तो कितना हो जाएगा, आर इक्वल टू ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आर इक्वल टू ट्वेंटी। अब हमारे पास जो सर्किट बना, सर्किट बना हमारे पास इस तरीके का, देखिए सर्किट हमारे पास इस तरीके का बना हुआ है, ठीक है। ये हमारे पास बैटरी लगी हुई है, इस तरीके का हमारे पास सर्किट है। अब परिपथ में धारा का मान हमें निकालना है, तो परिपथ में धारा का मान क्या होगा, देखिए परिपथ में धारा का मान हमारे पास है विद्युत वाहक बल अपन कुल प्रतिरोध, तो विद्युत वाहक बल होता है ई और कुल प्रतिरोध होता है आर प्लस आर. तो ये जो स्मॉल आर है आंतरिक प्रतिरोध, ये हमें दिया हुआ नहीं, तो आर इक्वल टू जीरो रखेंगे तो कितना आ जाएगा, जो कैपिटल आर है वो कितना है ट्वेंटी, ठीक है, और ई कितना है हमारे पास दो वोल्ट की बैटरी लगी हुई है, कितनी है, दो वोल्ट की बैटरी लगी हुई है, और आर की वैल्यू कितनी आई है, यानी कि जो हमारे पास आर आया वो इतने ट्वेंटी, तो टू अपॉइंट ट्वेंटी हो जाएगा। अब इसी तरीके से हम जब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, I equal to zero point one ampere, ठीक। सेल का टर्मिनल प्रतिरोध हम निकालेंगे तो सेल का टर्मिनल प्रतिरोध का फॉर्मूला आपको पता है, V equal to E minus I R होता है, तो E equal to minus I और आर कितना है जीरो, तो यहां पर हो जाएगा V equal to I equal to two, यानी कि V और E, विभव और जो उसका विद्युत वाहक बल है वो दोनों बराबर हो जाएंगे, कितना हो जाएगा टू वोल्ट, ठीक है। तो I one plus I two equal to I है, तो वो कितना है जीरो पॉइंट वन एम्पियर, याद रखिएगा। और हम जानते हैं कि सेल का टर्मिनल प्रतिरोध कितना हुआ, वी ए और वी सी इक्वल टू कितना है, टू वोल्ट आया है, ठीक है। चलिए अब देखिएगा R one equal to R two दोनों बराबर हैं, आर वन जो are to है दोनों बराबर है, कितने हैं चालीस है, इसलिए I one equal to क्या हो जाएगा, देखिएगा I one plus I two equal to I है, तो हम जो देखेंगे तो I one equal to क्या हो जाएगा, आ, आ, जो टोटल आई है उसका आधा है, यानी कि आई बाई टू हो जाएगा। दोनों अगर प्रतिरोध बराबर है तो क्या हो जाएगा, आधा धारा जाएगी तो आई बाई टू हो जाएगा zero point one by two और कितना हो जाएगा zero point zero five ampere. I two कितना हो जाएगा आई वन टू, यानी कि ये भी zero point zero five ampere, यानी कि आधी आधी धारा जो है उसमें बंट जाएगी। यदि बिंदु ए का विभव कितना है, V A equal to two volt आया है, तो ए और बी के बीच विभवांतर कितना हो जाएगा, V A minus V B. अब देखिएगा विभवांतर इक्वल टू क्या होता है, आई इंटू आर, यानी कि V equal to I R होता है, ठीक है। तो V A minus V B के मध्य जो आर है वो कितना है, टेन है। देखिएगा वी ए और बी, ए और बी के मध्य कितना है, आर टेन है, और आई वन, आई वन कितना है हमारे पास, आई वन आया था जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है। तो यहां से हम क्या करेंगे कि V A minus V B equal to I one into ten और जीरो आई इक्वल टू क्या है जीरो पॉइंट जीरो फाइव और टेन क्या है आर, यानी कि zero point zero five into ten यानी जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा। इसी प्रकार जब हम निकालेंगे इसमें वी बी यानी कि minus V B equal to कितना आ जाएगा zero point five minus V A, और वी ए कितना है टू, तो माइनस के वन पॉइंट फाइव, तो वी बी इक्वल टू कितना आ जाएगा one point five volt. V B का मान निकल गया। अब V A minus V D से हम निकालेंगे तो वी ए और वी डी के बीच जो प्रतिरोध है उसकी वैल्यू कितनी है आप देख लीजिएगा। वी ए और वी डी के बीच में वैल्यू कितनी है, वी ए और वी डी के बीच में पंद्रह, पंद्रह है और आई टू है, तो यहाँ पर आई वन आई टू कितना है जीरो पॉइंट जीरो फाइव है, तो यहाँ पर जब हम लिखेंगे आई टू इंटू पंद्रह तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव इंटू पंद्रह आ जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव वोल्ट। इसी तरीके से अब वी डी की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पर आएगा हमारे पास कि V A minus zero point seven five, V A minus zero point seven five और यहाँ पर two minus zero point seven five आ जाएगा। वी डी की वैल्यू कितनी है वन पॉइंट टू फाइव आएगी, ठीक है। हमको क्या निकालना है, वी बी और डी, बी और डी के बीच में विभवांतर निकालना था, यानी कि V B minus V D करेंगे तो वी बी की वैल्यू one point five, V D की वैल्यू वन पॉइंट टू फाइव। जब हम दोनों को सॉल्व करेंगे तो जीरो पॉइंट टू फाइव वोल्ट आएगा और जीरो पॉइंट टू फाइव वोल्ट ही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्योंकि हमें क्या पूछा था, हमसे पूछा था बी और डी के मध्य विभवांतर, यानी कि बी और डी के मध्य विभवांतर यहाँ पर पूछा गया था कितना है, और यहाँ पर हमारे पास जो है इस तरीके से दिया हुआ था, यानी कि इसके बीच में विभवांतर कितना आया हमने जो है वही निकाल कर दिखाया, ठीक है। बी और डी, बी और डी के मध्य, यानी कि बी और डी के मध्य जो विभवांतर निकलेगा वो हमने यहां पर निकाल कर दिखाया। कितना है आंसर आया हमारे पास 0.25 वोल्ट, यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट है, देखिए न्यूमेरिकल है व्हीटस्टोन ब्रिज पर। व्हीटस्टोन ब्रिज पर न्यूमेरिकल है तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना होगा, कौन सा, कि व्हीटस्टोन ब्रिज के संतुलन की अवस्था क्या होती है, P upon Q equal to R upon S. और यहां पर देख लीजिएगा कि पी क्यू आर एस, यानी कि पी ये होता है, क्यू और आर और एस ये होता है, इनको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। P upon Q equal to R upon S जो है संतुलन की अवस्था में ये होता है, ठीक। तो चित्र में हमको जो है एक सर्किट दिखाया गया है, एक व्हीटस्टोन ब्रिज है जिसमें गैल्वेनोमीटर का पाठ्यांक कितना है, शून्य है, ठीक है। यानी प्रतिरोध का जो जो आर का जो मान है वो ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आप ये ध्यान रखें, गैल्वेनो, गैल्वेनोमीटर का अगर पाठ्यांक शून्य है तो वो जो परिपथ है वो जो है संतुलित अवस्था में है, ठीक है। तो देखिएगा हम जानते हैं कि यदि गैल्वेनोमीटर का पाठ शून्य है तो पाठ्यांक शून्य है तो यानी कि रीडिंग, ठीक है, तो यह एक संतुलित व्हीटस्टोन ब्रिज है। तो संतुलित व्हीटस्टोन ब्रिज है तो हम लिखेंगे P upon Q equal to R upon S. तो आप देखिएगा P तो हो गया वन और Q हो गया हमारे पास ये समांतर क्रम में जो है, तो इसको हम सॉल्व करेंगे, समांतर क्रम में सॉल्व होता है तो क्या हो जाएगा, देखिएगा समांतर क्रम में सॉल्व करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा three R upon three plus R, ठीक है, इस तरीके से हम सॉल्व करेंगे। तो ये हो जाएगा P, ये हो गया कि हमारे पास Q और ये हो गया हमारे पास R हो गया S, ठीक है। तो R की वैल्यू फोर है, S की वैल्यू एट है और P की वैल्यू वन है, तो Q की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, देखिएगा Q की वैल्यू हमने कैसे निकाली, यानी कि दोनों ही क्या है, ये समांतर क्रम में है, दोनों समांतर क्रम में है तो हम क्या करेंगे, देखिएगा वन अपॉन आर और प्लस में वन अपॉन थ्री, ठीक है, ये हो जाएगा वन अपॉन आर यानी कि वन अपॉन क्यू का, ठीक है। तो वन अपॉन आर यानी कि क्या हो जाएगा थ्री आर और इक्वल टू में क्या हो जाएगा थ्री प्लस आर. तो हम जब इसको क्या करेंगे, क्यू की वैल्यू निकालेंगे तो वन अपॉन क्यू है ये, तो क्या होगा इसका उल्टा हो जाएगा, तो क्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा three R upon three plus R, ठीक है। और यही हुआ हमारे पास three R plus three upon, तो three R plus upon three R upon three plus R ये हुआ, ठीक है, और equal to four upon eight हुआ, ठीक है। तो three plus R upon three R हम जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा वन बाई टू, और ये जो होगा six plus two R equal to three R हो जाएगा, ठीक है। अब six equal to three R minus two R हो जाएगा, इसको हम इधर ले जाएंगे तो यहाँ पर आर इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास सिक्स ओम, और सिक्स ओम ही हमारे पास क्या हो जाएगा आंसर। क्लियर। चलते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ। यदि गैल्वेनोमीटर का पाठ्यांक शून्य हो, फिर से शून्य हो गया तो समझ लीजिएगा तुरंत कि ये जो है एक संतुलित व्हीटस्टोन ब्रिज है, ठीक है। तो अज्ञात प्रतिरोध S का मान ज्ञात कीजिए, और S जो है वो अज्ञात प्रतिरोध होता है, ठीक। तो यदि गैल्वेनोमीटर का पाठ्यांक शून्य है तो संतुलित व्हीटस्टोन ब्रिज होगा, अतः P P upon Q equal to R upon S होगा। तो P की वैल्यू है सिक्स तो सिक्स रखेंगे, और Q की वैल्यू है फोर तो फोर रखेंगे, और R की वैल्यू है इक्कीस तो इक्कीस रख देंगे, और S की वैल्यू हमें निकालनी है तो ये हो गया हमारे पास S, ठीक है। तो S equal to four into twenty upon six और इक्वल टू हो गया हमारे पास फोर्टीन ओम। देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन था, और ऐसे क्वेश्चन आपके बार बार क्वेश्चन में क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको केवल संतुलित जो परिबंध है वो याद कर, याद रखना है, और पाठ्यांक शून्य है तो वो जो है आपका जो है तुरंत आपको लगा देना है, ठीक है। अब देखिएगा ए बी का परिपथ का तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए, ए बी पर परिपथ का तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए, ए और बी पर परिपथ का तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना है। तो देखिएगा इसको ध्यान से देखिएगा, यहां पर यहां से ये दो जुड़े हुए हैं, फिर इस टर्मिनल से भी दो जुड़े हुए हैं, और इस टर्मिनल से भी ये जो है दो जुड़े हुए हैं, और यहां से फिर से इस टर्मिनल से भी दो जुड़े हुए हैं, ठीक है। यानी कि ये जो है एक व्हीटस्टोन ब्रिज का जो है शेप ले लेगा, इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं, ठीक है। यानी कि देखिए ए से ए से चार और दो के गए हुए, दो और चार, ठीक है। अब यहां से सी से दो और ये वन का गया हुआ है, सी कहाँ है ये, तो ये कहाँ पे ए, ये दो और वन का गया है, और इसी से हमें क्या दिख रहा है कि सी से थ्री ओम का भी गया हुआ है, थ्री ओम, तो थ्री ओम का भी ये कनेक्ट है, यानी कि ये भी कनेक्ट है, ये भी कनेक्ट है और ये भी, तीन कनेक्ट है। देखिएगा ध्यान से, सी से फिर से देख लीजिएगा एक बार, जो आपका सी पॉइंट है, सबसे पहले देखिए ए से, ए पॉइंट है, इससे दो ओम और चार ओम का कनेक्ट है, तो दो ओम और चार ओम का कनेक्ट कर दिया, ठीक है। सी से देखिएगा, ये दो ओम का कनेक्ट है, दो ओम का कनेक्ट यहाँ पर सी से हो गया, ठीक है। तीन ओम का प्रतिरोध है तो तीन ओम का प्रतिरोध हो गया, और वन ओम का प्रतिरोध भी इससे कनेक्ट तो वन ओम का प्रतिरोध हुआ, ठीक है। अब इस पॉइंट पर आइएगा, इस पॉइंट पर हम देख रहे हैं कि वन और टू का ही कनेक्ट है केवल, और यहां से बी टर्मिनल है, ठीक है। अब डी पर आइएगा तो डी पर क्या है, एक तो तीन है और एक चार है और एक है हमारे पास दो, ठीक है, यानी कि तीन और एक चार और एक है हमारे पास दो। तो जब हमने इसको बनाया तो ये जो है व्हीटस्टोन ब्रिज की भांति काम कर रहा है, बिल्कुल व्हीटस्टोन ब्रिज का शेप बन गया। तो यदि ये संतुलन की अवस्था में है तो इसको हम जांच लेते हैं, तो P upon Q equal to R upon S जो है अगर ये संतुलित होता है तो यह जो है संतुलन की अवस्था में है। तो देखिएगा हम यहां पर देख रहे हैं कि P की वैल्यू कितनी है दो और Q की वैल्यू कितनी है एक, R की वैल्यू है चार और S की वैल्यू हमारे पास दो। तो दो अपॉन एक इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारे पास चार बटे दो, ठीक है। तो यहां से काटेंगे तो यानी कि दो, तो अतः दो इक्वल टू दो आया, तो यह एक संतुलित व्हीटस्टोन ब्रिज है, इसलिए तीन प्रतिरोध में कोई धारा नहीं बहेगी, यानी कि इसमें कोई धारा नहीं बहेगी, ठीक है। तो बीच वाले में कोई धारा नहीं बहेगी अगर ये संतुलन की अवस्था में है तो, ठीक है। तो इसलिए तीन, तीन ओम के प्रतिरोध में कोई धारा नहीं बहेगी और इसे छोड़ा जा सकता है। तो ए सी बी में परिपथ का तुल्य प्रतिरोध हम देखते हैं ए सी बी में, ठीक है। तो ए सी और बी इसमें देखें तो देखिए ये जो है एक श्रेणी क्रम में है, तो श्रेणी क्रम में हम देखेंगे तो आर डैश इक्वल टू दोनों को हम जोड़ देते हैं तो R plus one equal to three. अब देखिएगा E A C D, A D और बी में, ए डी बी में देखेंगे तो दोनों श्रेणी क्रम में है तो आर डबल डैश हो जाएगा चार प्लस दो इक्वल टू छह ओम, ठीक है। तो अब हमारे पास देखिए ये बना और ये इस तरीके का ये जो सर्किट है ये पूरा कंप्लीट बन चुका है। तो संपूर्ण परिपथ का तुल्य प्रतिरोध हम निकालेंगे तो ये दोनों जो है किसमें है, ये दोनों समांतर क्रम में है। समांतर क्रम में है तो वन अपॉन आर निकालेंगे, वन अपॉन आर डैश ये वाला हो जाएगा और one upon R, R double dash ये वाला हो जाएगा, ठीक है। आर डैश और आर डबल डैश, तो आर डैश कितना है तीन, ठीक है, यानी कि आर डबल डैश कितना है हमारे पास छह, तो क्या हो जाएगा देखिएगा ये वैल्यू जो है उल्टी रखी गई है, ठीक, तो कोई दिक्कत नहीं है। वन अपॉन आर डैश इसकी वैल्यू हमारे पास ये है और वन अपॉन ये जो है ये इसकी वैल्यू वन अपॉन थ्री, यानी कि one upon R double dash की वैल्यू है सिक्स और वन अपॉन आर डैश की वैल्यू हमारे पास वन बाई थ्री, ठीक। तो यहाँ पर one upon R equal to हो जाएगा two plus one upon six, तो थ्री अपॉन सिक्स हो जाएगा वन बाई टू, तो आर की वैल्यू कितना हो जाएगा टू ओम। क्लियर। अब चलते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल। नेक्स्ट न्यूमेरिकल आपसे मालूम करेगा कि एक मीटर ब्रिज संतुलित अवस्था में दिखाया गया है, एक मीटर ब्रिज है संतुलित अवस्था में दिखाया गया है, तो मीटर ब्रिज के तार का प्रतिरोध जो है एक ओम पर सेंटीमीटर है। अज्ञात प्रतिरोध x का मान ज्ञात कीजिए, बैटरी से निकलने वाली धारा का मान क्या होगा। तो मीटर ब्रिज की संतुलित अवस्था क्या होगी, P upon Q equal to R upon S, क्योंकि मीटर ब्रिज भी व्हीटस्टोन ब्रिज के सिद्धांत पर ही कार्य करता है। ठीक है, तो P की वैल्यू कितनी है, देखिएगा P की वैल्यू हमारे पास हो गई 40 सेंटीमीटर और Q की वैल्यू होगी हमारे पास 60 सेंटीमीटर। ठीक है, और R की वैल्यू होगी हमारे पास 6 और X की वैल्यू हमारे पास निकालनी है, तो X की वैल्यू होगी हमारे पास 9 ओम। अब पूछा गया है बैटरी से निकलने वाली धारा का मान ज्ञात कीजिए, तो ठीक है, X का मान हमने निकाल लिया, तो बैटरी से निकलने वाली धारा का मान हमें निकालना है। तो यहां पर देख लीजिएगा, प्रतिरोध P इक्वल टू कितना है, 40 इंटू वन हो जाएगा। 40 इंटू वन क्यों, क्योंकि देखिएगा जो हमारे पास प्रतिरोध होता है, प्रतिरोध होता है वो कितना होता है, V इंटू आई। ठीक है, V इंटू आई। अब देखिएगा यहां पर 40 सेंटीमीटर है, ठीक, 40 सेंटीमीटर है तो हमारे पास ये हो जाएगा, ओम में हम इसे कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा 40 इंटू वन, क्योंकि हमारे पास ये वन मीटर के तार में है। ठीक है, तो प्रतिरोध में से कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास दिया हुआ है कि प्रतिरोध कितना है, वन ओम पर सेंटीमीटर। तो वन ओम पर सेंटीमीटर तो 40 सेंटीमीटर में कितना हो जाएगा, 40 गुना वन यानी कि 40 ओम, और 60 सेंटीमीटर में कितना ओम हो जाएगा, वन ओम पर सेंटीमीटर के हिसाब से 60 इंटू वन और कितना हो जाएगा 60 ओम। तो यहां पर अब जो है P और Q की वैल्यू हमें मिल चुकी है, तो 6 ओम तथा X बराबर कितना आया 9 ओम जो है दोनों श्रेणी क्रम में है। अब देखिएगा छह, छह ओम और X की वैल्यू कितनी है 9 ओम, दोनों ही क्या है श्रेणी क्रम में है। तो श्रेणी क्रम में है तो हम रखेंगे, लिखेंगे R dash equal to six plus nine, दोनों को ऐड कर देंगे तो 15 ओम आ जाएगा। ठीक है, 40 और 60 भी दोनों सीरीज में है, 40 और 60 दोनों सीरीज में है, तो दोनों सीरीज में है तो हम इनको भी ऐड कर देंगे, यानी कि 40 प्लस 60 इक्वल टू कितना हो जाएगा 100 ओम। अब क्या हो जाएगा, जो परिपथ का तुल्य प्रतिरोध है वो कितना हो जाएगा, इस तरीके से बनेगा। अब वो जो है इस तरीके से बनेगा, यानी कि ये जो है ये बन गया हमारे पास आर डैश और ये बन गया हमारे पास आर डबल डैश। ठीक है, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, ये दोनों हो जाएंगे हमारे पास समांतर क्रम में। समांतर क्रम में क्या होता है, one upon R equal to one upon R dash हो जाएगा, one upon R double dash हो जाएगा। आर, आर डैश की वैल्यू कितनी है 15 और आर डबल डैश की वैल्यू कितनी है 100। दोनों को हम जो सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने पर हमें आर इक्वल टू आता है तेरह पॉइंट जीरो चार ओम। कितना आएगा तेरह पॉइंट जीरो चार ओम। तो ये संपूर्ण परिपथ का जो तुल्य प्रतिरोध है वो कितना आ गया तेरह पॉइंट जीरो चार ओम। अब निकालने हमें बैटरी की धारा, तो धारा निकालने के लिए I equal to E upon क्या हो जाएगा आर प्लस आर हो जाएगा। तो यहां पर आंतरिक प्रतिरोध कितना दिया हुआ है वन, ठीक है, तो बारह अपॉन तेरह पॉइंट जीरो चार प्लस वन इक्वल टू कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट एट फाइव एम्पियर। तो जो बैटरी की धारा है, बैटरी से निकलने वाली धारा का मान कितना है जीरो पॉइंट एट एम्पियर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने होगा कि माना एक घर में चार पंखे सभी 80 वाट, सभी 80 वाट के हैं, चार पंखे दिन भर में 15 घंटे कार्य करते हैं। ठीक है, उनके द्वारा व्यय विद्युत ऊर्जा किलोवाट घंटा में ज्ञात कीजिए। तो एक पंखे द्वारा व्यय विद्युत ऊर्जा, एक पंखे द्वारा, यानी कि चार पंखे हैं तो केवल हम एक पंखे निकाल रहे हैं, एक पंखे द्वारा व्यय विद्युत ऊर्जा शक्ति किलो, शक्ति जो है वो किलोवाट में और कुल घंटे, तो कितने हैं 80 वाट, तो 80 वाट अपॉन किलोवाट में करेंगे तो वन अपॉन वन थाउजेंड हो जाएगा, और कितने घंटे हैं 15 घंटे, तो कितना हो जाएगा 1200 किलोवाट घंटा अपॉन में 1000, तो कितना हो जाएगा 1.2 किलोवाट घंटा एक पंखे द्वारा व्यय विद्युत ऊर्जा। ठीक है, और सभी पंखे के द्वारा प्रतिदिन व्यय ऊर्जा कितनी हो जाएगी 1.2 किलोवाट घंटा और इंटू कितने पंखे हैं? चार हैं। तो चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, एक पंखे का कितना है? 1.2, चार से मल्टीप्लाई करेंगे चार पंखा निकल जाएगा, यानी कि 4.8 किलोवाट घंटा आंसर आ जाएगा। क्लियर? अब देखिए नेक्स्ट न्यूमेरिकल आपके सामने है। ये क्वेश्चन आपके सामने इतना इजी है लेकिन आता ही आता है। दर्शाए दर्शाए गए चित्र में धारा आई का मान ज्ञात कीजिए, यानी कि संधि ए पर किरचॉफ के संधि के नियम से जो है हम देखते हैं आई का मान हमें निकालना है, ठीक है। तो संधि ए पर, ए पर देखेंगे तो ए पर जो है आने वाली धारा कितनी है? टू ए और थ्री ए, और जाने वाली धारा है हमारे पास ये, ठीक है। तो आई ए बी इसमें देखेंगे हम, ठीक है, यहां पर आई ए बी में, तो आई ए बी में कितना है, यानी कि थ्री और टू, ये थ्री और टू ही दोनों इसमें जा रही हैं, तो क्या है थ्री प्लस टू यानी कि फाइव एम्पियर हो गया, ठीक है। इसी प्रकार संधि बी पर, बी पर देखिएगा, बी पर यानी कि आई ए बी होगा, तो आई ए बी इक्वल टू कितना है 1.5, यहां पर ये निकल रही है तो 1.5 प्लस आई बी सी यहां से हो जाएगा, ठीक है। 1.5 प्लस आई बी सी ये दोनों निकल रही है तो दोनों निकलने वाली हो जाएंगी, तो कितने हो जाएगा I B C equal to three point five, I B C कितना कितना हो गया थ्री पॉइंट फाइव हो गया, ठीक है। अब आगे, अब संधि सी पर, संधि सी पर आए तो संधि सी पर जैसे ही हम आए तो क्या था I B C equal to I plus I two, I B C यहां से गई और आई प्लस ये हो गया और ये हो गया हमारे पास टू, ठीक है। तो ये इस ये गई और ये यहां पर जा रही है, ठीक है। तो यानी कि हम कह सकते हैं कि ये जो है इसमें ऐड हुई और ये इसमें से निकल गई, तो हम कह सकते हैं कि आने वाली और जाने वाली धारा जो है दोनों बराबर होनी चाहिए, ठीक। तो आने वाली धारा कितनी है आईबीसी और जाने वाली कितनी है आई और टू, तो दोनों को हम ऐड कर देंगे, जाने वाली को और इक्वल रख देंगे आने वाली के, ठीक है। तो 3.5 point five equal to I plus two हो जाएगा, आई इक्वल टू हो जाएगा 1.5 और यही हमारे पास टोटल धारा हो जाएगी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ। नेक्स्ट न्यूमेरिकल आपके सामने है, देखिएगा यूपीबीटी में 2000 में आया हुआ है। निम्न विद्युत परिपथ में यदि वोल्ट मापी का पाठ शून्य हो, पाठ्यांक शून्य हो, तो प्रतिरोध आर और सेलों के आंतरिक प्रतिरोध R1 और R2 में संबंध ज्ञात कीजिए। तो परिपथ में बहने वाली धारा का जो फॉर्मूला होता है हमारे पास वो होता है I equal to E plus E upon R plus R, ठीक है। यानी कि जो टोटल विद्युत वाहक बल है और अपॉन में टोटल प्रतिरोध है। तो टोटल विद्युत वाहक बल कितना हो जाएगा, दो बैटरी है तो कितना हो जाएगा ई प्लस ई, और दो हमारे पास जो है इंटरनल प्रतिरोध है, दो इंटरनल प्रतिरोध है यानी कि R one plus R two कितना दिया हुआ है, R one plus R two है, दोनों क्वेश्चन में दिए हुए हैं, और एक है आर, ठीक। तो two E upon R plus R one plus R two हो जाएगा। तो आर वन आंतरिक प्रतिरोध वाली सेल का टर्मिनल विभवांतर कितना हो जाएगा, V equal to E minus I R one. तो टर्मिनल प्रतिरोध जो होता है सेल का टर्मिनल विभवांतर वो V equal to E minus I R होता है। तो आर वन से निकालेंगे तो V equal to E minus I R one हो जाएगा, ठीक है। तो आई की वैल्यू है हमारे पास ये वाली two E upon R plus R one plus R two, तो E minus two E upon R plus R one plus R two into में आर वन हो जाएगा। तो V equal to E minus two E R one upon R plus R one plus R two.
क्लियर? परंतु हमें दिया हुआ है कि वोल्टमीटर का पाठ्यांक शून्य है, अतः जो उपरोक्त में v इक्वल टू कितना ज़ीरो रख देंगे, तो zero equal to E minus two E R one upon R plus R one plus R two, तो E इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास two E R one upon में R plus R one plus R two, यानी कि इस E को हम इधर ले आएँगे, ठीक है। तो R इक्वल टू क्या हो जाएगा, R one plus sorry R equal to हो जाएगा हमारे पास R minus R two, R one minus R two हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको जो है सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पर किस तरीके से हुआ आप देख लीजिएगा। देखिए ई से ई कैंसिल आउट हुआ, ठीक है, ई से ई कैंसिल आउट हुआ तो हमारे पास क्या हो गया, R equal to R one और प्लस में सॉरी ई से ई कैंसिल आउट, तो हम ये लिखेंगे आर और प्लस आर वन और प्लस में आर टू और इक्वल टू में टू आर वन, ठीक। तो यहाँ पर जब हम इसको इधर ले जाएँगे तो देखिएगा आर प्लस आर टू और इक्वल टू में टू आर वन और माइनस आर वन हो जाएगा तो आर वन हो जाएगा, और ये ये इसको भी हम इधर ले जाएँगे तो माइनस आर टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास R equal to R one minus R two, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपके सामने न्यूमेरिकल है कि एक 220 वोल्ट से 200 220 वोल्ट और 200 वाट बल्ब तथा 220 वोल्ट और 2 किलोवाट गीजर में से किसका प्रतिरोध अधिक होगा। तो देखिएगा बल्ब का प्रतिरोध R B equal to V square upon P, यानी कि 220 स्क्वायर अपॉन 200 अपॉन इक्वल टू कितना हो जाएगा, 242 ओम हो जाएगा, ठीक है। ये तो हो गया बल्ब का। और गीजर का प्रतिरोध कितना है, R G equal to V square upon P, तो गीजर का क्या हो जाएगा 220 की पावर टू, यानी कि गीजर के लिए कितना दिया हुआ है, ठीक है, और पी पावर कितनी है दो किलो वाट, यानी कि 2000, तो यहाँ पर हो जाएगा 24.2 ओम। तो चूँकि आर जो है वो प्रोपोर्शनल होता है वन अपॉन पी के, तो इसलिए कम शक्ति वाले उपकरण का जो प्रतिरोध होगा वो अधिक होगा। यही हमारे पास आंसर हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में हमने देखा कि जो भी हमारे पास यूनिट नंबर फोर्थ के टोटल न्यूमेरिकल थे वो आपके सामने है, और इन न्यूमेरिकल से बाहर एक भी क्वेश्चन आपका जाने वाला नहीं है। तो इस वीडियो को आप एक बार और देखिएगा और खुद से न्यूमेरिकल को सॉल्व करिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट थ्योरी के साथ। Thanks for watching.